एक एनसीसी कैडेट्स जिसके पास एनसीसी का ए, बी या सी सर्टिफिकेट है, उसको SSC GD 2024 में क्या बेनिफिट मिलेगा, कितना मार्क्स का। Hello cadets, Jai Hind to everyone, your most welcome in your channel army boys Gyan Sagar.
बेनिफिट मिले।
जैसा कि हमारे चैनल पे मैं वैसे फॉर्म को बताता हूँ जिसमें एनसीसी कैडेट्स को कुछ बेनिफिट्स मिलते हैं, एक्स्ट्रा मार्क्स हुआ है या फिर एक्स्ट्रा सीट रिजर्व रहते हैं। सो उसी के रिगार्डिंग आज के वीडियो में मैं आपको SSC GD 2024-25 के एग्ज़ाम डिटेल्स के बारे में बताऊंगा, जिसमें एक एनसीसी कैडेट्स को अच्छा खासा बेनिफिट्स मिलेगा। ओके, सो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि जो SSC GD का 2023-24 का एग्ज़ाम हुआ था, फरवरी मंथ में एग्ज़ाम हुआ था और उसका रिज़ल्ट आया जुलाई में आया रिज़ल्ट 2024 में, और उसका अभी तक फिज़िकल नहीं हुआ है। फिर भी SSC GD ने दूसरा NOTIFICATION out कर दिया है 24-25 के लिए। सो चलिए इसके बारे में जानते हैं, इसमें एनसीसी कैडेट्स को कितना फ़ायदा मिलेगा, क्या कितना मार्क्स मिलेंगे एंड और भी डिटेल्स फॉर्म के बारे में। ओके, सो कब से स्टार्ट हो रहा है? 27/8/2024 से स्टार्ट हो रहा है, यानी कि 27 अगस्त से आप फॉर्म को भर सकते हो। एंड इसका लास्ट डेट कब है? 5/10/2024, यानी कि 5 अक्टूबर तक, अराउंड एक महीना 10 दिन तक है, आप आराम से भर लीजिएगा। नेक्स्ट है, इसका एग्ज़ाम कब होगा? एग्ज़ाम होगा जनवरी फरवरी 2025 में, मोस्ट प्रोबेबली 25 फरवरी 2025 में ही एग्ज़ाम होगा। ओके, ठीक है। और एग्ज़ाम फीस कितना है सबको पता, जैसे नॉर्मल अगले बार का था, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस का 100 रुपये, एससी एसटी का 0 रुपीज़। एंड अगर इसमें age limit की बात करें सो जनरल का एज तो 18 साल से 23 साल के बीच में है, ठीक है। अगर आप एक ओबीसी हो तो आपको 3 साल का एज रिलैक्सेशन मिलता है, आपके लिए age limit हो जाता है 18 से 26। और एससी एसटी को 5 साल का एज रिलैक्सेशन मिलता है और उनका एज हो जाता है 18 से 28 तक, वो भर सकते हैं। ओके, आप अगर एससी एसटी हो। अदरवाइज इन केस जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए 18 से 23, क्लियर हो गया। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या चाहिए आपका? 10th पास। आप अगर किसी भी बोर्ड से 10th पास हो तो आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई एलिजिबल हो, अगर आपका एज इसमें है तो, ठीक है। और वैकेंसी अभी तक ssc ने नहीं बताई, जैसे वैकेंसी अपडेट की जाएगी उसको आपके चैनल के माध्यम से बता दिया जाएगा। ओके, इससे पहले जो 23-24 का था उसमें अराउंड 26,146 वैकेंसी थी। सो इस बार भी अराउंड हो सकता है 20-25 हज़ार हो और ssc बढ़ा भी सकता है। ओके, सो अगर इसमें फिजिकल का बात करें, सबसे पहले अगर बात करें तो आपका सीबीडीटी होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम, उसके बाद आपका फिजिकल होता है, ठीक है। ओके, फिजिकल में क्या आपके पास होना चाहिए? अगर आपका एक आ, मेल और फीमेल देखते हैं, हाइट का बात करते हैं। ओके, सबसे पहले हाइट के बारे में देखते हैं। अगर आपका हाइट 170 है, आप जनरल ओबीसी एससी हो तो आपका हाइट 170 सेंटीमीटर होना चाहिए। और एसटी के लिए हाइट एक सौ बासठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर मेल के लिए। वहीं फीमेल में अगर आप एक जनरल, ओबीसी या एससी हो तो आपका हाइट एक सौ संतावन, वन फिफ्टी सेवन सेंटीमीटर होना चाहिए और एसटी के लिए 150 सेंटीमीटर फीमेल में। और वहीं चेस्ट का बात करें मेल में अगर आपका जनरल, ओबीसी, एसटी के लिए 80 से 85 होना चाहिए, 80 नॉर्मल में और फुलाने के बाद 5 सेंटीमीटर। वहीं एसटी के लिए सेवेंटी सिक्स से 80 तक होना चाहिए। और फीमेल में कोई चेस्ट एक्सपेंशन नहीं होता, ओनली उनका फिजिकल होता, रनिंग होता। मेल के लिए रनिंग क्या है, 5 किलोमीटर इन 24 मिनट, आपको 24 मिनट में 5 किलोमीटर रनिंग करना है। वहीं फीमेल के लिए क्या है, 1.6 kilometre in 8.5 minutes. Okay, I hope ये पूरा क्लियर हो गया होगा फॉर्म के बारे में। अब आगे देखते हैं कि एक एनसीसी कैडेट्स जिसके पास एनसीसी का ए, बी या सी सर्टिफिकेट है, उसको SSC GD 2024 में क्या बेनिफिट मिलेगा, कितना मार्क्स का बेनिफिट। नाउ सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट एक NCC सर्टिफिकेट होल्डर के लिए कि एनसीसी कैडेट्स को कितना मार्क्स मिलेगा। ओके, अगर इसमें कुछ डाउट्स है वो भी आपका इसमें क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले देखते हैं एनसीसी सी सर्टिफिकेट। सबसे बड़ा सर्टिफिकेट है एनसीसी में सी सर्टिफिकेट। अगर आपके पास है तो आपको 5% मार्क्स मिलेगा of the maximum marks. Exam का जितना भी मैक्सिमम मार्क्स है, जिसमें SSC GD का मैक्सिमम मार्क्स कितना है 160, ठीक है, मैक्सिमम मार्क्स है आपका 160। ओके, तो 160 का 5% मिलेगा। वहीं एनसीसी बी सर्टिफिकेट है आपके पास तो आपको 3% मिलेगा ऑफ द मैक्सिमम मार्क्स. वहीं ए सर्टिफिकेट के लिए आपको 2% मार्क्स मिलेगा। एंड 5% कितना होता है, आ, जैसे मैंने बताया मैक्सिमम मार्क्स है 160, तो 160 का 5% आपको भी निकालना आएगा, वह 8 मार्क्स, आपको 8 मार्क्स मिलेगा। कंप्यूटर एग्जाम जो सबसे पहला आप फॉर्म भरने के बाद आपका एग्जाम होगा ना, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम, उसमें ही जब उसका रिजल्ट आएगा ये मार्क्स आपको कट ऑफ में ही भी ऐड होता है। ये आपको कट ऑफ क्लियर करने में या करने में बहुत मदद मिलता है यार। 8 नंबर कोई आ, मामूली मार्क्स नहीं है। कोई कैडेट्स होते हैं जो 1 नंबर 2 नंबर से छूट जाते हैं, तो आपको फ्री में 8 नंबर मिल रहा है। एंड तीन परसेंट ऑफ एक सौ साठ, फोर पॉइंट एट मार्क्स मिलेगा आपको बी सर्टिफिकेट का। और ए सर्टिफिकेट जिसमें 2%, उसमें आपको 3.2 मार्क्स मिलेगा। आई होप पूरा क्लियर हो गया होगा ये। अगर कोई भी डाउट है so just you can comment. इसमें एक डाउट रहता है कैडेट्स का कि सर हमको 5% तो मिलेगा सी सर्टिफिकेट का, किसका 5%, टोटल मार्क्स का या फिर हम लोग जितना स्कोर करेंगे उसका 5%। सो आई होप क्लियर हो गया होगा अभी तक। मैक्सिमम मार्क्स, एग्जाम का मैक्सिमम मार्क्स कितना है 160, तो 160 का 5% 8 नंबर, ओके, ना कि आप जितना स्कोर करोगे उसका 5%। क्लियर हो गया होगा। मैक्सिमम मार्क्स का 5% मिलेगा आपको। आई होप पूरा क्लियर हो गया होगा। And if you have still any doubt so just you can comment. And thanks for watching. Jai Hind to everyone.